om shanti. आज है 20 जुलाई, तो आइए सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा की मीठी मीठी मुरली के मुख्य आठ पॉइंट्स। पहला पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चे पूरे विश्व में महान पुण्य आत्मा हो। क्या कहा बाबा ने? कौन है हम? महान पुण्य आत्मा। क्योंकि बाबा कहते आप बच्चे सारे संसार को खुशियों का दान देते हो, क्योंकि आपके पास सारे खजाने खुशियों के संपन्न हैं। दुनिया वाले तो हर समय दुख में रहते हैं और आपके पास हर समय ही खुशी ही खुशी है। तो इस समय दुखी आत्माओं को खुशी का दान देना, बाबा ने कहा, बहुत बड़े ते बड़ा पुण्य है। दुनिया वाले खुशी के लिए कितना तरसते हैं, कितना पैसा लगाते हैं, लाफिंग क्लब्स में जाते हैं, खुशी पाने के लिए कि घूमने फिरने जाते हैं, लेकिन जब वापस घरों में आते हैं फिर वही बात, खुशी रही नहीं जीवन के अंदर, है ना। तो बाबा कहते कि आप बच्चे सारे संसार को खुशियों का दान देते चलो, जो खजाना आपको बाप से मिला है ना वो बांटते जाओ, और जितना आप बांटेंगे उतना खजाना बढ़ता जाएगा। तो जो भी आपके संबंध में आए, संपर्क में आए, उन आत्माओं को अनुभव हो कि इन्हों को बहुत श्रेष्ठ प्राप्ति हुई है, इसलिए खुश रहते हैं। वो आत्माएं अनुभव करे और उनका जीवन दुख से सुखमय हो जाए, दुख उनका गायब हो जाए, उनको भी खुशी की अनुभूति होनी शुरू हो जाए। तो बाबा कहते आप ऐसी पुण्य आत्माएं हो जो अपने जीवन की प्रैक्टिकल धारणा के द्वारा दूसरों को खुशी का एहसास कराते हो। और दूसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चे अनुभवी आत्मा हो, हर बात का बच्चों को अनुभव हो गया है, तो इसलिए आप किसी बात में धोखा नहीं खा सकते और विजयी बनने वाली आत्माएं आप ही हो, क्योंकि आप धोखा नहीं खाते, इसलिए विजय आपका जन्म सिद्ध अधिकार है। और तीसरा पॉइंट है, बाबा कहते देखो तुम मेरे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बच्चे हो, इसलिए तुम्हें एक बात सिखाता हूँ कि जो कुछ बीता है ना उसको ड्रामा समझो, जो बीत गया सो बीत गया, उसको बार बार नहीं सोचना है। बार बार सोचने से बुद्धि वहीं की वहीं अटकी रहती है, आगे नहीं बढ़ सकते। ठीक है, तो बाबा कहते भूल जाओ, बीती को भूल जाओ, जो कुछ हुआ सो हुआ।
बाबा कहते कई बार बच्चे सोचते हैं हमने बहुत मेहनत की, बहुत ज्ञान सुनाया, लेकिन आत्माएं तो ठहरती नहीं है, सुनती नहीं है, चली जाती हैं, है ना, क्लास में आती नहीं है रेगुलर। तो बाबा कहते बच्चे प्रजा भी चाहिए ना, थोड़ा ही सुना होगा तो प्रजा में आएगा, प्रजा भी तो ढेर बननी है और उनको तो ज्ञान ज्यादा सुनना नहीं है, इसलिए एक बार ही सुना, शिव बाबा कहा, उन्होंने बाप माना, तो उतने में ही उनको प्राप्ति हो जाती है। इसलिए आप बच्चे में ये मत फील करो कि इतना हम ज्ञान सुनाते हैं तो कोई आता नहीं है। तुम अपना पुरुषार्थ एक्यूरेट करते चलो बस। चौथा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि तुम बच्चे यहाँ सच्चे बाप के संग में आए हो, बाप के संग में बैठे हो, इसलिए ये है सत्संग। और बाहर एक कुसंग, क्योंकि जहां भी तुम बैठते हो पांच विकारों के वशीभूत आत्माएं हैं, तो उसको सत्संग तो कह नहीं सकते, इसलिए कुसंग कह देते हैं। और माया बड़ी प्रबल है, हर एक के अंदर पांच विकार है और जिसके अंदर पांच विकार बैठे हैं वो आत्मा पुण्य कर्म कर ही नहीं सकती। तो बाबा कहते तुम बच्चों को अहंकार में नहीं आना है। जो अहंकार में आते हैं अप-, अपना ही सत्यानाश कर देते हैं। बाबा कहते कई बच्चे तो ऐसे भी बैठे हैं मेरे पास, जैसे अभी भागे की भागे, जैसे कि भागने की तैयारी में ही आत्मा अंदर, तो उन्हीं के लिए गायन है गज को ग्राहा ने हप लिया, है ना, माना हाथी को मगरमच्छ खा गया। तो ऐसी आत्मा भी कई हैं जो इतने नाजुक हैं, छुई मुई की तरह, थोड़ा सी बात कुछ हुई नाराज होके घर बैठ जाते हैं, बाबा को छोड़ देते हैं, पढ़ाई को ही छोड़ देते हैं और फिर काम क्रोध लोभ मोह के वश पतित बन जाते हैं, क्योंकि देव मानाता ही है नुकसान कराने के लिए। तो बाबा कहते फिर ऐसे बच्चे को बाबा क्या कहते हैं कि बच्चे हमारी इज्जत तुमने तो चट करा दी। फिर ऐसे बच्चे सतगुरु का निंदक ठौर ना पाए। बाबा कहते वापस जाने का कारण ही होता है क्रिमिनल आई, उनको कहीं ना कहीं क्रिमिनल आई सताती है, इसलिए बाबा को छोड़कर चले जाते हैं। लेकिन बाबा कहते तुम्हें फंक नहीं होना है, ये भी ड्रामा में नोंद है, उनका जो पार्ट है, जैसा पार्ट है वैसा उनको प्ले करना है। और पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते अपने दिल की जांच करो, देखो अपने आप को कि हमारी आंखें कहाँ क्रिमिनल तो नहीं होती है। अगर सिविलाइज्ड हो जाएं तो बाकी और क्या चाहिए।
है ना। बाबा कहते भल विकार में नहीं जाते हैं कई, लेकिन कुछ ना कुछ आंखें उनकी क्रिमिनल रहती है, धोखा देती है, क्योंकि नंबर वन है क्रिमिनल आई, आंखें खराब नहीं होनी चाहिए। और अपने आप से पूछो हम सर्विस कितनी करते हैं, क्योंकि बाबा के पास हर एक का समाचार आता है, कौन कितनी सर्विस करता है, किसकी कितनी क्रिमिनलाइज है, ऐसे गुप्त समाचार बाबा के पास पहुंच जाता है। बाबा कहते कई बच्चे खुद भी फील करते हैं, अपने आप को भी फील करते हैं कि हमारी क्रिमिनल आई है, लेकिन झूठ बोलते हैं, बाबा के आगे सच नहीं बताते हैं, तो ऐसे बच्चे गिर पड़ते हैं। फिर ज्ञान भी पूरा वो उठा नहीं सकते हैं, ना ही अवस्था अच्छी बन पाती है। इसलिए बाबा कहते सच बताना चाहिए। अगर सर्जन से बीमारी छिपाएंगे तो बीमारी तो बढ़ेगी, है ना। तो इसलिए सच सच बताना है, देही अभिमानी बनना है और स्वयं को आत्म अभिमानी बनाने की बहुत बहुत मेहनत करनी है। और साथ ही साथ खान पान का बहुत ख्याल रखना है। खान पान गंदा नहीं करना चाहिए, अपना शुद्ध खान पान रखना है, क्योंकि जैसा अन्न होगा वैसा मन होगा। और तुम शिवालय में जा रहे हो, है ना, तो वहां पर ये विकार विष आदि नहीं मिलेंगे। इसलिए अपने अंदर शालीनता लाओ, पवित्रता लाओ, अपने व्यवहार को सुधारो। छठा पॉइंट है, बाबा कहते गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए भी तुमको पावन बनना है। शरीर निर्वाह अर्थ भले धंधा करो, लेकिन अवस्था अच्छी बनानी है, अवस्था अच्छी जमानी है, अवस्था पर विशेष ध्यान रहे। माया के संग में तुमको नहीं आना है। कई माया के संग में आके गिर पड़ते हैं। बाबा कहते मैं कहाँ आसमान पे चढ़ाता हूँ और तुम कहाँ एकदम गिर पड़ते हो माया के संग में आकर, तुम्हारी पत्थर बुद्धि बन जाती है। इसलिए रोज रोज मुरली सुननी चाहिए। बाबा जो फर्स्ट क्लास पॉइंट सुनाते हैं उनको धारण करना चाहिए। सातवां पॉइंट है, बाबा कहते क्रिमिनल करेक्टर्स जो है उनका सुधरना बड़ा मुश्किल है। आंखों की क्रिमिनलिटी निकलती नहीं है, बहुत मुश्किल छूटती है। क्रोध की क्रिमिनलिटी भी बहुत है, बैठे बैठे भूत आ जाता है, घड़ी घड़ी क्रोध करते हैं, नतीजा क्या, सौ गुना दंड पड़ जाता है। इसलिए बाबा समझाते हैं कि रावण की दुनिया में रह के रावण जैसे संस्कार नहीं बनाने हैं। अभी तुम ईश्वर के सामने बैठे हो, तुम्हें क्रोध नहीं करना चाहिए। अगर क्रोध करेंगे तुम्हारी उन्नति नहीं होगी, तुम और ही जास्ती गिरते रहोगे। तो ये ध्यान रहना चाहिए कि हम शिवालय में जा रहे हैं, तो वैशाल्य के संस्कारों को खत्म करो, नहीं तो अंतमति सुगति फिर वैसी होगी, है ना। इसलिए बाप कहते मैं तुमको जो रास्ता बताता हूँ उस पर चलो, रावण की मत को अब छोड़ दो।
आठवां पॉइंट है, बाबा कहते, बाबा को वंडर लगता है कि जिन बच्चों को मैंने इतना ऊंचा बनाया था, विश्व का मालिक बनाया था, जिनको सारे सुख साधन दिए थे, वो कितना कंगाल बन जाते हैं और रावण की राज्य में कितना गिर जाते हैं और यहाँ तक गिर जाते हैं कि जो बाप इतना ऊंच बनाते हैं उनकी गलानी करना शुरू कर देते हैं। उनको ठीक कर भीतर में डाल दिया, कितने अंधश्रद्धा में चले गए, कितने भटक गए, कितने फाह हो गए अपने आप में, कितना दुख उठाया, कितने गंदे कर्म किए। बाबा कहते रावण ने तुमको ऐसा जकड़ लिया था, तुम्हारे संस्कार कितने क्रिमिनल बना दिए। तो कितना पावन थे बच्चे, खुद भी फील करते हैं कि हम कितना सतो प्रधान थे, क्या से क्या बन गए। रावण की फौगी में, माना धुंध में, विकारों की धुंध में जैसे स्वयं को भूल ही गए थे। लेकिन बाबा कहते अब देही अभिमानी बनो और अपने सारे पाप काटो और मेरे साथ शुद्ध बन के घर चलो और फिर अपनी राजधानी में आकर के आनंद मौज सुख का जीवन जियो। अपना राज्य भाग्य, अपना वर्षा बाप से ले लो। ठीक है, ओम शांति।